हाय एवरीवन, आज की वीडियो में हम स्टैटिक जीके का एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं, वो है आपका tribes. आपको पता होगा हम पूरी स्टैटिक जीके निमोनिक टेक्निक और ट्रिक के साथ कवर कर रहे हैं। अगर आपने प्रीवियस Lecture नहीं देखे हैं तो आपको एक अलग से PLAYLIST बन जाएगी स्टैटिक जीके आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। तो आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हो। सारे टॉपिक मैंने आपको निमोनिक टेक्निक के साथ कराए हैं। कभी-कभी सवाल जो आपके पेपर में देखने को मिला है एसएससी एग्जाम्स में, वो ये भी देखने को मिला है कि ये ट्राइब किस स्टेट में पाई जाती है, इसीलिए हम tribes को थोड़ा अच्छे से करेंगे। और देखो यहाँ पर मैंने जो tribes लिखी हैं स्टेट वाइज लिखी हैं। एक तो हमें स्टेट वाइज याद करनी ही करनी है। कभी-कभी ऐसा होगा कि थोड़े अजीब से नाम है, हो सकता है कि आप पूरी स्टेट के tribes के नाम याद ना कर पाओ। वीडियो के एंड में जो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो बार-बार पूछी गई हैं, उन्हें भी बता दूंगा। एक बार हम सारी कवर करेंगे। देखो सारी कवर करने का मतलब अभी मैं ये भी बताते चलूँगा, ये तो आपको करना ही करना है, ये नहीं करना है। एक बार हम वीडियो के एंड में भी देख लेंगे। कम से कम सात आठ ट्राइब आपको पता ही होनी चाहिए। अगर आप सारी स्टेट वाइज ना कर पाओ तो कम से कम सात आठ ट्राइब तो आपको पता ही होनी चाहिए। अगर आप ज़्यादा बर्डन नहीं चाहते हो तो सात आठ जो मैं ट्राइब बताऊँ उन्हें याद कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। हमारा एक है कश्मीर, जम्मू कश्मीर, ठीक है। जम्मू कश्मीर में तीन ट्राइब हैं आपकी, बोट, बोटो और बकरवाल, ठीक है। अब देखो बोट आप ऐसे कैसे याद कर सकते हो, बोट और बोटो कैसे याद कर सकते हो। आपको पता है जम्मू कश्मीर में जो लेक्स वगैरह है वो काफ़ी हैं, तो लेक में क्या चलती हैं, बोट चलती हैं। बोट और बोटो दोनों बोट से रिलेटेड करते हैं, उस तरह से याद कर सकते हैं। और देखो जम्मू कश्मीर के कश्मीर के बारे में लोग बहुत बकबक करते हैं कि वहाँ ये खतरा है, वहाँ आतंकवादियों को खतरा है, वहाँ ये है, वहाँ वो है। तो कश्मीर के बारे में बहुत बकबक करते हैं, उससे बकरवाल याद कर सकते हो, ठीक है। तो इसकी तो बहुत आसान सी भी ट्रिक है, आप आराम से याद कर सकते हो। लेकिन देखो अगर आप इसमें याद रखना चाहो तो देखो वैसे ये जम्मू कश्मीर की तीनों याद करना आसान है, तो इसकी रख लेना, ठीक है, तीनों याद रख लेना। बोटो बोट से रिलेट कर लेना, बकरवाल जम्मू कश्मीर के बाद बकबक करते हैं। अब देखो हिमाचल प्रदेश की है एक गद्दी और एक है जैद। अगर मैं इनकी ट्रिक बताऊं तो ऐसे हमने ट्रिक बनाई है कि हिमालय पर जल्दी जाओ और गद्दी लगा लो, गद्दी लगा के मतलब भजन करने लग जाओ, ठीक है, अपनी सीट लगा लो, गद्दी लगा लो हिमालय पर और भजन करने लग जाओ। तो ये आप कैसे याद कर सकते हो, ऐसे याद हो गई, गद्दी से गद्दी याद हो गई, जल्दी जाओ से जल्दी जाओ से जैद याद हो गई, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश की आप गद्दी और जैद भी याद रख सकते हो। देखो जिनकी ट्रिक है उन्हें तो आप याद रख सकते हो, गद्दी लगा लो हिमालय पर जल्दी जाओ, तो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से अगर उतनी भी इंपॉर्टेंट ना हो फिर भी आप याद रख सकते हो। उसके बाद है उत्तराखंड। उत्तराखंड की है थारू, जौनसारी, भोताइज, बुक्सा, ठीक है। तो अगर मैं नीचे की दो तीन देखूं तो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है।
सॉरी, अगर मैं नीचे की दो तीन देखता हूँ तो उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। जंसारी है, भूतियाज है, बुक्सा है, फिर भी अगर हम इन्हें याद करना चाहें तो थारू और जंसारी आप याद कर लेना, उत्तराखंड की हैं। थार, थारू से थार कर लेना कि पूरी जन, पूरी हर जन को, सारी जनता को क्या पसंद है, थार को ऑफ राइडिंग करना, ठीक है। थार को ले जाओ और पहाड़ों में जंगलों में चलाओ। तो देखो उत्तराखंड में पहाड़ वगैरह हैं, तो अब सारी जनता क्या कर रही है, थार को ले जा रही है और ऑफ राइडिंग कर रही है उत्तराखंड में जाके। तो जनसारी और थारू ऐसे याद कर लो, आपको याद हो जाएगा। इसमें ये दो ही याद कर लेना। उसके बाद है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश सॉरी, देखो उत्तर प्रदेश की आपकी एक गोंड है, खरवार है और थारू है, तो इसकी सारी याद रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप गोंड याद रख लेते हो, और देखो गोंड अभी काफ़ी स्टेट में पाई जाती है, तो मैं आपको काफ़ी स्टेट में बता भी दूंगा आगे। तो गोंड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये भी पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी स्टेट, जैसे तीन चार स्टेट देनी, सपोज उनमें तीन स्टेट ऐसी हैं जहाँ पर गोंड ट्राइब पाई जाती है, एक नहीं पाई जाती, मतलब एक स्टेट में नहीं पाई जाती। तो पेपर में इस तरह से भी सवाल बनता है कि इनमें से जो गोंड ट्राइब है वो किस स्टेट में नहीं पाई जाती है, तो वो भी एक बार उस आपको पता होगा तभी आप कर पाओगे, ठीक है। तो गोंड याद कर लेना। बचा हमारा खरवार और थारू, तो ये अगर आप याद भी नहीं करोगे तो चलेगा। उसके बाद लद्दाख, लद्दा-, लद्दाख का है चंगपा, ठीक है। चंगपा को ऐसे बोलो चंगला, चंगला, चंगपा नहीं चंगला, ऐसे याद कर लो, चंगपा नहीं चंगला, ला से आपका लद्दाख। और ये याद कर लेना, एक ही है और आसान है याद करना, अगर हार्ड होता तो नहीं भी कर रहा था। लद्दाख का चंगपा चंगला, बस ऐसे याद कर लो, ठीक है। मतलब ज़्यादा याद करने में आपको दिमाग का यूज नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद है बिहार, बिहार के संथाल है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्राइब है, ये याद रखनी है। अब आपको कैसे याद करना है कि जो बिहार के लोग हैं थोड़े शांत स्वभाव के होते हैं ना, थोड़ा मतलब अच्छे लोग होते हैं, शांत स्वभाव के लोग होते हैं, तो आप ऐसे याद कर लो कि बिहार के लोग शांत स्वभाव के होते हैं, तो संथाल, इस तरह से आप याद कर लोगे। तो और इम्पोर्टेंट है, याद करनी है। अगर मैं बात करता हूँ त्रिपुरा की, तो देखो एक त्रिपुरी ट्राइब है जो कि त्रिपुरा में रहती है, तो ये तो आप ऐसे ही याद कर लोगे। और रियांग ट्राइब, रियांग, रियांग आप डायरेक्ट याद कर लेना, और अगर आप नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बस वही है कि 0.1% चांस रहता है कि पेपर में पूछा जा सकता है, तो अगर आप कर सकते हो तो ज़रूर से कर लेना, वरना ज़्यादा दिमाग पर जोर डालने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है हमारा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश हमारी नीशी ट्राइब और गैलोंग ट्राइब है, दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं। हमें ऐसे याद करना, नीसा और अरुण गो अलोन, मतलब नीसा और अरुण अकेले जा रहे हैं। नीसा से नीसी ट्राइब, अरुण से अरुणाचल प्रदेश, गो अलोन से गालोंग, इस तरह से आप याद कर लो, Nisa and Arun go along. तो बहुत आ-, आसान सी ट्रिक है और इम्पोर्टेंट भी है, नीसी ट्राइब और गैलोंग ट्राइब, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश की।
जो साउथ ईस्ट की ट्राइब है वो थोड़ी इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। उसके बाद अगर हम बात करते हैं असम की, असम की एक अ-, अहोम ट्राइब है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और सबसे ज़्यादा जो ट्राइब असम में है वो है बोरो, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, असम और बोरो। तो देखो अहोम तो आपको डायरेक्ट याद हो जाएगी, अहोम असम, बोरो आप याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो ये आप याद कर लेना। उसके बाद है आपका आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश का अगर आप याद करना चाहो, देखो वैसे सुगलिस एक बार पेपर में पूछी गई थी, तो इसे चलो याद करा देता हूँ। ऐसे याद कर लो कि एक अंधा व्यक्ति है, ऐसे याद करो कि एक अंधा व्यक्ति है लेकिन वो लंबा है और शुगर खाता है। एक अंधा व्यक्ति है लेकिन वो लंबा है, लंबाड़िस, और शुगर खाता है, सुगालिस, इस तरह से आप याद कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद है हमारा कर्नाटका। कर्नाटका में एक नायकदा, नायकदा करके ट्रिक है, वो सॉरी नायकदा करके ट्राइब है। अब ये याद कैसे करनी है, दादा बोलते हैं बड़े भाई को, तो आप अपने बड़े भाई को बोलो दादा ने एक नाटक करके कर, करके दिखाना, दादा ने एक नाटक करके दिखाना, या आप बोलो कि दादा ने घर पापा मम्मी आए तो उनके सामने नाटक कर लेना, मैं बच जाऊंगा, ठीक है, कोई बात हुई होगी उसके लिए। नेक दादा नेक नाटक, नाटक से कर्नाटका, नेक दादा नेक से नेकदा, इस तरह से आप कोरिलेट कर सकते हो। <coughs> सॉरी यार। उसके बाद है हमारा तमिलनाडु। तमिलनाडु की एक मलयाली ट्राइब है, नहीं भी याद करोगे तो चलेगा। उसके बाद है आपका केरल। केरल की पानियान ट्राइब है, पानियान। तो देखो ऐसे याद कर सकते हो, वैसे तो केरल में एक रिवर भी है, पेरियार रिवर, जो केरल में फ्लो करती है, उस हिसाब से भी याद कर सकते हो। वरना आप ऐसे भी याद कर सकते हो कि करेला खाने के बाद आपको पानी पीने का मन करता है, क्योंकि करेला कड़वा होता है, उसके बाद आपको पानी पीने का मन करता है, तो करेला से पानी, ऐसे याद कर सकते हो। तेलंगाना की चेंचुस डायरेक्ट याद कर सकते हो, और अगर वैसे कर लेना, ठीक है, चेंचुस। उसके बाद है आपका छत्तीसगढ़। जैसे कि देखो हमने छत्तीसगढ़ को कहाँ देखा, अभी यूपी में भी देख के आए हम छत्तीसगढ़ को। छत्तीसगढ़ आप, सॉरी छत्तीसगढ़ को नहीं, गोंड ट्राइब को, ठीक है, गोंड, अ, बेटा सेकंड, गोंड ट्राइब को अभी हम छत्तीसगढ़ में भी देख रहे हैं, हम यूपी में भी देख के आए हैं, हम इसे उड़ीसा में भी देखते हैं, मध्य प्रदेश में भी देखते हैं, महाराष्ट्र में भी देखते हैं। तो ये आप याद रखना, ठीक है, कि गोंड ट्राइब आपकी यूपी में भी होती है, उड़ीसा में भी होती है, एमपी में भी होती है, महाराष्ट्र में भी होती है। अब कभी-कभी जैसे मैं पहले बताया था कि आपको चार ऑप्शन दे देगा और एक ऑप्शन अलग से दे देगा, बोलेगा इसमें किसमें गोंड ट्राइब नहीं रहती किस स्टेट में, तो थोड़ा आपके लिए दिक्कत हो जाएगा। और इसमें गोंड ट्राइब याद कर लो छत्तीसगढ़ की अगरिया और कन्वर याद करने की इतनी ज़रूरत नहीं लगती मुझे, ठीक है, तो इन्हें मत करो। उसके बाद है झारखंड। झारखंड की आपकी एक है संथाल ट्राइब, ओरियन ट्राइब और मुंडा ट्राइब, ठीक है। अब देखो संथाल ट्राइब आपको कई जगह मिल जाएगी, वेस्ट बंगाल में भी मिल जाएगी, है ना। तो ये कोरिलेट करके वैसे तो मैं याद, वैसे तो देखो ऐसे याद कर लो कि संथाल आपकी वेस्ट बंगाल में भी है, झारखंड में भी है, ठीक है। तो इसे डायरेक्ट याद कर लो। और झारखंड की अगर ट्रिक बनाना चाहते हो तो आप ऐसे ही बना सकते हो कि आप किसी से बोल रहे हो देखो शांत हो जा, शांत हो जा वरना मुंडी काट के झाड़ी में फेंक दूंगा तेरी। हम छोटे बच्चों को कहते हैं ना, शांत हो जा वरना मुंडी काट के झाड़ी में फेंक दूंगा तेरी। शांत हो जा से संथाल, मुंडी काट दूंगा मुंडा, और कहाँ फेंक दूंगा झाड़ियों में से झारखंड। इस तरह से आप याद कर सकते हो। ओरियन, ओरियन आप ऐसे याद कर सकते हो कि औरों की बात मत सुन शांत हो जा। जैसे बहुत सारे लोग औरों की बात सुन के चिल्ला रहे होते हैं ना, फालतू बात कर रहे होते हैं, तो आप बोल रहे हो औरों की बात मत सुन शांत हो जा, मुंडी काट के झाड़ियों में फेंक दूंगा तेरी। इस तरह से आप याद कर सकते हो। तो औरों से और ओरियन, संथाल और मुंडा, ये याद कर लेना। और अगर आप इसे डायरेक्ट याद कर सकते हो संथाल को तो डायरेक्ट याद कर लेना कि ये झारखंड में भी है, उड़ीसा में भी है। उसके बाद सॉरी झारखंड में भी है और वेस्ट बंगाल में भी है। और देखो वेस्ट बंगाल और झारखंड की तीनों ट्राइब सेम है, तो झारखंड की याद हो जाएंगी तो वेस्ट बंगाल की आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगी। उड़ीसा, उड़ीसा में एक गोंड ट्राइब है जो हम ऊपर देख के आए हैं, मैं बता चुका हूँ आपको गोंड ट्राइब कहाँ कहाँ पर है, ठीक है। तो गोंड ट्राइब एक हम ऊपर देखे हैं, गोंड से ही मिलता हुआ थोड़ा कौंड है, तो ये भी याद कर लेना, ये आपका उड़ीसा में है। कोल्हा याद करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद है मेरा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश गोंड ट्राइब मध्य प्रदेश में है, ऊपर हम देख चुके हैं। गोंड ट्राइब और भील ट्राइब मोस्ट इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश की, ये दो याद कर लो मध्य प्रदेश की। कोरकू और सहारिया आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप गोंड ट्राइब मध्य प्रदेश की और भील ट्राइब याद कर लो। और मेरा, मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, जो मैक्सिमम ट्राइब पॉपुलेशन है वो मध्य प्रदेश में है। चलो, जो मैक्सिमम शेड्यूल ट्राइब पॉपुलेशन है वो मध्य प्रदेश में है। मेरा एक सवाल है, आप कमेंट करके बताना, जो मैक्सिमम शेड्यूल कास्ट है, एक होते हैं एस टी जो कि मध्य प्रदेश में जिन tribes को हम देख रहे हैं, एक होता है शेड्यूल कास्ट, वो किस स्टेट में सबसे ज़्यादा है, ठीक है, उसे बता देना। उसके बाद अगर हम सिक्किम, अगर आपने सेंसस पढ़ा होगा मेरे से तो मैंने आपको उसमें बताया है कि एस टी, मैंने उसमें परसेंटेज भी बताया है कि कितने एस टी हैं कितने एस सी हैं हमारे भारत के अंदर, परसेंटेज वाइज भी बताया। अगर आपने वो लेक्चर देखा है तो आप नीचे कमेंट करके एग्जैक्ट डेटा भी बता सकते हो, then उससे समझ में आएगा कि आप लेक्चर्स को अच्छे से फॉलो कर रहे हो। उसके बाद अगर हम बात करते हैं सिक्किम का, सिक्किम में एक है भूतिया, एक है लिम्बो, ठीक है। तो इतना इम्पोर्टेंट नहीं है बट थोड़ा सा याद कर लेना यार। पता है देखो, अब आप बोलोगे कि भैया इतना इम्पोर्टेंट नहीं है फिर आपने क्यों लिखा है, तो देखो यार उसका एक छोटा सा सॉल्यूशन पता है क्या है, उसका छोटा सा सॉल्यूशन नहीं, छोटा सा रीज़न क्या है कि कभी-कभी बहुत रेयर मैंने ऐसी ट्राइब देखी है पेपर में जो हमें लगता है इम्पोर्टेंट नहीं है लेकिन पेपर में देखी है, तो ये एक डर लगता है, इसलिए मैंने ये सारी लिखी थी, ठीक है, कि हम मतलब ये सारी हैं जो ऐसे तो बहुत भी हैं, मतलब हर स्टेट में देखने जाओगे तो और भी ज़्यादा हैं, ठीक है, लेकिन मैंने वो फालतू नहीं लिखी, लेकिन ये भी लिखी थी कि एटलीस्ट आप याद इतने याद कर लो, लेकिन यार अब इतना पढ़ना है, हम स्टैटिक जी कितना पढ़ना है, इसलिए अगर zero point one percent C scenario में अगर पूछा भी गया तो पूछा भी गया, अब क्या ही कर सकते हैं यार, अलग से पूछा गया तो अपना ट्राई वो करेंगे ना कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है पहले वो तो ख़त्म हो जाए, हमें इत कम से कम कंटेंट कम याद हो लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वो याद रहो, याद हो, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ। लेकिन मैं इस अगर आप कर सकते हो अपने दम पे, आपको लगता है कि आप कर सकते हो, आपका और टॉपिक तैयार है और आपको कोई दिक्कत नहीं है, तो आप इन्हें डायरेक्ट भी याद कर सकते हो या खुद की ट्रिक बना के भी याद कर सकते हो। मैंने इसलिए लिख दिया है एक्स्ट्रा यहाँ पर कि अगर कोई याद करना चाहता है तो कर सकता है। अगर उसे वन परसेंट सिनेरियो के लिए भी ऐसा है कि मैं ट्राइब से कोई भी सवाल आएगा मैं तो करके आऊँगा, तो आप कर सकते हो। लेकिन 99% में जो मैं बता रहा हूँ ना टॉप इम्पोर्टेंट वहीं से आएगा, बट वन परसेंट में तो देखो मैं क्या कोई भी नहीं कह सकता कि कहाँ से आएगा कहाँ से नहीं आएगा। हो सकता है कि जितनी मैंने ये ट्राइब लिखी है यहाँ से ही नहीं आए, कोई एक बहुत छोटी सी ट्राइब पूछ ली जाए, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन हमारी कोशिश हमेशा इंपॉर्टेंट पढ़ने की होती है, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से प्रीवियस ईयर के ट्रेंड को देख के पढ़ने की होती है, ठीक है। तो अभी हम राजस्थान का देख लेते हैं। राजस्थान की तीन ट्राइब हैं, मीना और भील्स और गारासिया, ठीक है। अभी गोंड और भील्स हम मध्य प्रदेश में भी देख के आए हैं, मध्य प्रदेश से आपका राजस्थान लगता भी है, इसलिए भील ट्राइब आपकी राजस्थान में भी पाई जाती है। मीना ट्राइब बहुत फेमस है, ठीक है। मीना ट्राइब बहुत फेमस भी है और मीना ट्राइब ने बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस भी की है। आप, आप गवर्नमेंट सेक्टर में देखने जब जॉब लगेगी आपकी, वहाँ पर आपको बहुत सारे मीना मिल जाएंगे देखने को, ठीक है। जहाँ मैं जॉब करता हूँ वहाँ भी एक टीए है, आ, वो राजेश मीना करके उसका नाम है। मीना आपको काफ़ी मिल जाएंगे, ठीक है। इस ट्राइब ने मेरे अकॉर्डिंग बहुत तरक्की कर ली है, बहुत प्रोग्रेस कर ली है in the field of education. तो आपको राजस्थान की एटलीस्ट ये दो ट्रिक तो बिना ट्रिक के याद होनी चाहिए, मीना और भील्स काफ़ी फेमस ट्राइब हैं राजस्थान की। उसके बाद गरासिया, आप ऐसे याद कर सकते हो कि राजस्थान के लोग किसी को गैर नहीं समझते, तो ऐसे भी उससे गरासिया याद कर सकते हो। दमन, दमन एंड दुई की दीव की दुबला है, ठीक है। उसके बाद है हमारा दादर एंड नागर हवेली बरली, ठीक है। उसके बाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में भी भील, भील ट्राइब है। गोंड ट्राइब हम देख ही चुके हैं ऊपर महाराष्ट्र में है, ठीक है। तो ये एटलीस्ट ये दो तो याद कर लेना, भील और गोंड ट्राइब महाराष्ट्र की हैं। उसके बाद आपकी गोवा की, गोवा की गोबड़ा ट्राइब है। अब गोबड़ा और गोवा थोड़ा सा मिलता जुलता है, ठीक है। अगर मैं आगे का देखूँ तो गौ और गौ ऐसे मिलता है ना थोड़ा सा, तो ऐसे गो गोवा से गोबड़ा याद कर लेना। उसके बाद है मिजोरम, मिजोरम की है एक चकमा, एक है लुसाई। अब देखो ये चकमा और लुसाई कैसे याद कर सकते हैं कि वो साई है, सब उसके मज़े लेते हैं, लेकिन वो फिर भी सबको चकमा दे देता है। साई मतलब थोड़ा सा, साई का मतलब जो कम बोल पाते हैं, इंट्रोवर्ट जो होते हैं, ठीक है, जो कम बोलते हैं लोगों के सामने, कि वो साई है, सब उससे मज़े लेते हैं, लेकिन फिर भी वो सब लोगों को चकमा दे देता है। तो इस तरह से आप याद कर सकते हो।
नागालैंड की दो ट्राइब हैं, एक नागा एक आओ। तो नागालैंड, नाग आओ, इस तरह से आप याद कर सकते हो। थोड़ा नाम तो रिलेट कर ही रहा है तो आप डायरेक्ट भी इन्हें याद कर सकते हो। उसके बाद पेपर में सबसे ज़्यादा पूछे वाली, पूछे जाने वाली ट्राइब खासी हिल्स और गारो हिल्स, जैंतिया। देखो ये हिल्स भी हैं और ये ट्राइब भी हैं, इसलिए मेरे मुंह से हिल्स निकल गया। तो खासी, गारो और जैंतिया तीनों tribe paper point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये याद कर लेना। अगर मैं अब समराइज़ करूँ कि जो आपको देखो याद तो वैसे कोशिश करना कि मेरे भाई सारी करो, बट मैं आपको एक बार समराइज़ कर देता हूँ कि जो आपको याद करनी ही करनी है, जिसमें आप रिस्क ले ही नहीं सकते हो, वो बता देता हूँ एक बार। बस एक सेकेंड, ये पूरा हम रफ कर लें फिर बता देता हूँ एक साथ आपको। देखो जो आपको याद करनी ही करनी है वो देखते हैं। एक तो ये जम्मू कश्मीर की तीन याद कर लेना, करना भी आसान है, आपको हो जाएंगी। देखो हिमाचल प्रदेश की भी मैंने ट्रिक के साथ बता दी है, तो ये तो आप याद कर ही लेना। उसके बाद जो गोंड ट्राइब है ये कहाँ कहाँ है ये याद कर लेना, एक जगह लिख लो। मुझसे थोड़ा सा गलती हो गई, मैं आपको लास्ट में एक जगह लिख देता कि गोंड इस इस स्टेट में, क्योंकि गोंड काफ़ी स्टेट में है, ठीक है। लेकिन ये मेहनत आप खुद से कर लेना। गोंड ट्राइब याद कर लेना एक, बिहार की संथाल ट्राइब याद कर लेना। उसके बाद आपको त्रिपुरा की इतनी याद नहीं करोगे चलेगा। अरुणाचल प्रदेश की नीसी और गलोंग ट्राइब याद कर लेना। असम की अहम और बोरो ट्राइब याद कर लेना। आंध्र प्रदेश की सुगलिस और लंबाडी ये करके याद कर लेना। उसके बाद है आपकी तेलंगाना की चैंचुस ट्राइब याद कर लेना। उसके बाद छत्तीसगढ़, जैसे मैंने बताया गोंड तो आपको करनी ही करनी है चाहे किसी भी स्टेट में आए। उसके बाद झारखंड भी देखो, आपकी बिहार की में भी संथाल ट्राइब है और झारखंड में भी संथाल ट्राइब है, तो आप ये भी याद कर लेना। उसके बाद आपको उड़ीसा की गोंड और गोंड दोनों याद करनी है, और मध्य प्रदेश की आपको गोंड और भील्स दोनों याद करनी है। उसके बाद मेघालय की आपकी खासी, जैंतिया और गारोज ये तीनों याद करनी है। नागालैंड की तो आप कर ही लोगे, बहुत आसान है याद करना, ठीक है। मिजोरम की भी मैंने बहुत अच्छी ट्रिक बता दी है, तो ये भी आप आराम से याद कर लोगे। महाराष्ट्र की ट्राइब याद कर लेना। उसके बाद राजस्थान की मीना, भील्स और गैलेसिया, इसकी तो ट्रिक भी इसको मैंने अच्छे से बता भी दिया है, तो मैं तो इसे तो नहीं भूलना चाहिए, तो ये भी आप याद कर लेना। I hope ये वीडियो, ये लेक्चर इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर ये लेक्चर इन्फॉर्मेटिव रहा है तो लेक्चर को लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट लेक्चर में।